हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं मीना। आज का थंबनेल टाइटल देखकर आपको पता चल गया होगा कि आज मैं सांवले रंग को गोरा करने के लिए टिप्स बताने जा रही हूँ, ठीक है। लेकिन सबसे पहले दोस्तों मैं आपको क्लियर कर दूँ कि मैं गोरे रंग के समर्थक में बिल्कुल नहीं हूँ। रंग चाहे गोरा हो चाहे सांवला हो, चेहरा जो है साफ होना चाहिए, दाग धब्बों से रहित, पिंपल से रहित होना चाहिए। वो चाहे रंग साफ हो, गोरा हो, चाहे सांवला हो, भगवान का बनाया हुआ हर चेहरा सुंदर है, खूबसूरत है। लेकिन क्या है कि काफ़ी बार रिक्वेस्ट आ जाती हैं, कमेंट्स आ जाते हैं कि प्लीज़ रंग को गोरा करने के लिए टिप्स बताइए, होम रेमेडीज़ बताइए। तो उन्हीं की रिक्वेस्ट्स को पूरा करते हुए आज का वीडियो है। तो देख लीजिए कैसे आप रंग रंग को गो, गोरा कर सकते हैं, रंगत को निखार सकते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, लाइक ज़रूर करें दोस्तों, आप हमेशा भूल जाते हैं, सो लाइक ज़रूर करें और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों उसके लिए दोस्तों आपको ऑरेंज पील चाहिए, संतरे के छिलके आपको लेना है बिल्कुल फ्रेश, ठीक है, जो कि हम संतरा खा करके फेंक देते हैं, लेकिन उन्हीं छिलकों से आप अपने रंग को गोरा कर सकते हैं, रंगत को निखार सकते हैं। क्या करें कि संतरे के छिलकों को मिक्स में अच्छे से आप ग्राइंड कर लें, एक फाइन सा पेस्ट आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। आप एक साथ इकट्ठा पेस्ट बनाकर रख सकते हैं फ्रिज में हफ्ते दस दिनों के लिए, ठीक है। लेकिन सिर्फ पेस्ट को, ऑरेंज पील पेस्ट को ही आप रख सकते हैं। लेकिन जो इसके बाद हम इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करेंगे वो आपको सिर्फ तभी डालने हैं जब आपको अपने चेहरे पर, अपनी Skin पर अप्लाई करने हो, तभी आप उसमें जो है इंग्रेडिएंट्स ऐड करें। इस पेस्ट को आप हफ्ते दस दिनों के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। अभी एक चम्मच आपको पेस्ट लेना है, ठीक है। और इसके बाद आपको चाहिए ड्राई मिल्क, सूखा दूध आपको लेना है। और चाहिए आपको बादाम का तेल, ठीक है, रोगन बादाम शीरीन ले ले एक से आधा चम्मच। अभी विंटर्स है तो एक आधा चम्मच आराम से चलेगा। अगर आप गर्मियों में तैयार कर रहे हैं तो आप पाँच पाँच से छः ड्रॉप्स आप इसमें डाल सकते हैं, ठीक है, अगर आपकी Skin जो है ऑयली है, ठीक है। तो एक से आधा चम्मच इसमें डालकर आप अच्छे से मिक्स कीजिए। इसका, इन सभी इंग्रेडिएंट्स का कॉम्बिनेशन जो है आपकी रंगत को निखारने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करेगा, body polishing में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। तो आप इसे अपने हाथों पर अप्लाई कीजिए, अपनी बाजुओं पर अप्लाई कीजिए, पैरों पर अप्लाई कीजिए, नेक पर अप्लाई कीजिए, अपने चेहरे पर अप्लाई कीजिए। अपनी मतलब रंगत को निखारने के लिए आपकी जिब बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है।
ठीक है, तो चेहरे पर जब आप लगाएंगे तो अपर डायरेक्शन में नीचे से ऊपर की ओर इसे अप्लाई करेंगे आप, ठीक है। अच्छे से आप फेस पैक की तरह इसे लगाएं और लगा करके आप कम से कम पंद्रह मिनट के लिए, दस से पंद्रह मिनट के लिए इसे लगाकर छोड़ दें। और हाँ दोस्तों, इसे अप्लाई करने से पहले मेक श्योर अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लें। आपका चेहरा जो है धूल मिट्टी, मेकअप प्रोडक्ट से रहित हो। आपके चेहरे पर ना तो मेकअप प्रोडक्ट लगा होना चाहिए और ना ही धूल मिट्टी होनी चाहिए, ठीक है। तो इसे अच्छे से लगाकर दस से पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दें। उसके बाद आप हाथों में पानी लेकर के अपने चेहरे पर इसे रब करते हुए, रगड़ते हुए उतारने की कोशिश करें। दो मिनट तक आप मसाज करते हुए इसे उतारने की कोशिश करें, ठीक है। तो उसके बाद आप कोई भी मॉइस्चराइज़र, एलोवेरा जेल आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आपको ड्राइनेस फील हो, ठीक है। इसे आपको डेली करना है, रेगुलर करना है, आपको महीने भर में रिजल्ट दिखाई देगा, आपकी रंगत निखरनी स्टार्ट हो जाएगी। तो ये था मेरा आज का वीडियो। मुझे पूरी उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, यूजफुल रहेगा। मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you.